जब आप इतिहास की पढ़ाई करते हो, जब आप रिसर्च करते हो, आपके पूरे रिसर्च की हिस्ट्री में सबसे चौंका देने वाली चीज़ कौन सी थी?
जी। <clears throat> सो चार युग जो हैं, uh, मैं इस बात से ही मतलब सरप्राइज तो इस बात का भी है कि आश्चर्य इस बात का भी है कि बहुत सारे लोग हमारे अभी के जनरेशन में दशावतार और सात चिरंजीवियों को एक मानते हैं।
ओके।
लोगों को दश, दश दशावतार का फ़र्क और सात चिरंजीवियों का फ़र्क कि ये अलग अलग है वो नहीं पता।
हम्म।
तो बात करने के समय ये मतलब मेरे लिए बहुत बेसिक चीज़ है और मुझे लगता था कि ये बेसिक ही है <clears throat> मगर ऐसा है नहीं। तो फिर बात करते करते समझ में आया, फिर जैसे जैसे आप उतरते जाते हैं, मैं मैं माइथोलॉजी शब्द का उपयोग करना कम पसंद करता हूँ।
सेम।
मेरा मानना ये है कि अगर आप मिथ्या मानते हैं इन सब बातों को तो माइथोलॉजी, अगर आप सत्या मानते हैं तो सत्यालॉजी हो जाएगी। तो कारण और कहानियाँ थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती हैं, लेकिन हर कार हर, हर कहानी के पीछे एक कारण है।
हम्म।
तो जब जैसे जैसे आप अंदर जाएंगे आपको पता चलता है कि कितने डीपली सब चीज़ें आपस में कनेक्टेड है। परशुराम की बात करें, परशुराम की आपके podcast में पहले बहुत बात हो चुकी है। चार युगों में से तीन युगों में परशुराम का जिक्र है, उनकी बातें हैं। लेकिन ये बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है कि कैसे जो पिनाका, उनका जो धनुष था जो शिव जी ने दिया था, वो 21 बार उन्होंने क्षत्रिय विहीन किया क्योंकि उनके पिता को मार दिया गया था तो क्षत्रियों से नाराज़ हो गए थे। <clears throat> अब क्षत्रियों से नाराज़ होके वो क्षत्रियों पे भारी क्यों पड़ रहे थे, उसके पीछे भी एक कहानी है। तो हर चीज़ का ना लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है हमारे पास कि उनके जो पिता थे वो तो ऋषि थे, लेकिन उनकी जो माँ थी वो क्षत्रिय थी, रेणुका नाम था उनका।
हम्म। हम्म।
जमदग्नि उनके पापा का नाम था, रेणुका उनकी मदर का नाम था।
हम्म।
तो रेणुका जी जो थी वो क्षत्रिय परिवार से, इसीलिए वो ऋषि भी थे और वो उनमें क्षत्रिय ब्लड लाइन भी था।
हम्म।
तो वो 21 बार क्षत्रिय विहीन करते करते वो भूल गए कि 21 बार हो गया। फिर उनको याद दिलाया गया, Hanumanji उनको याद दिलाया कि महाराज प्रभु हो गया, रुकिए। अब वो जो यहाँ मोटा मोटा ये Parshuram is one of the Dashavatars. Parshuram एक लौते ऐसे शख्स हैं सब में जो दशावतार के 10 लोगों में भी उनका नाम है और सात चिरंजीवियों में भी उनका नाम है।
हम्म।
तो वो जब शांत हुए तो शिव का दिया ये जो धनुष था जिसका नाम पिनाका था, ये उन्होंने दिया Raja Janak को, और Raja Janak थे सीता के पिता।
ओके।
और उसकी प्रत्यंचा जो पीछे वो डोरी लगती है उसको उतार दिया उन्होंने।
हम्म।
उन्होंने कहा कि जो इसकी प्रत्यंचा चढ़ा लेगा वो सही वर होगा। ये बोल के वो चले गए महेंद्र पर्वत में तपस्या करने।
हम्म।
सालों साल बीत गए, क्योंकि त्रेता युग जो है, जो सेकंड युग है, ये भी एक कंफ्यूजन है। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि लोगों को लगता है कि सतयुग है, फिर द्वापर है, फिर त्रेता है।
क्योंकि डी और टी त्रे त्रे तीन जैसे।
हाँ हाँ, त्रे सुन के थर्ड लगता है। तो त्रेता युग की शुरुआत में जो पहले अवतार हैं वो परशुराम,
हम्म।
और त्रेता युग के जो आखिरी अवतार हैं वो राम है।
तो त्रेता युग जो है वो है कुछ आठ लाख छियानवे हजार सालों का, eight lakh sixty four thousand years.
हम्म।
तो कहाँ वो पहले अवतार और कहाँ, तो इनमें बहुत बड़ा गैप है। तो इतने साल बाद फिर जब वो प्रत्यंच, फिर राम बड़े हुए, सीता आई धरती पे, और फिर वो प्रत्यंचा चढ़ाते समय वो धनुष टूटा। तो फिर परशुराम नाराजगी से आए राम को मारने, और लक्ष्मण तो हैं ही गुस्सैल, तो ये दोनों आपस में लड़ लिए थे।
हम्म।
फिर उनको पैसिफाई किया गया, उनको समझाया गया कि आप भी विष्णु अवतार हैं, आप भी विष्णु अवतार, मिल के चले गए। लेकिन परशुराम की गाथाएं महाभारत काल में भी हैं। तो अगर भाई बोलते हैं ना कि इमॉर्टल हैं तो बार बार आएंगे।
हम्म।
तो फिर भीष्म पितामह, सूर्यपुत्र कर्ण और द्रोणाचार्य, इन तीनों के युद्ध गुरु जो हैं, और वो एकलव्य स्टाइल नहीं कि भाई द्रोणाचार्य की मूर्ति लगाई सीख गए, नहीं, फिजिकल प्रेजेंस के साथ इन तीनों को तैयार करने वाले फिर परशुराम। तो एक और बाद में एक अध्याय आता है जहाँ परशुराम ने परशुराम और भीष्म पितामह का युद्ध होता है और भीष्म पितामह जीत जाते हैं, हरा देते हैं परशुराम।
हम्म।
तो परशुराम खुश होके, वो जो हमारी आम आजकल के बोलचाल की भाषा में बात होती है ना कि गुरु गुड़ रह गया चेला चीनी हो गया, बिकम बेटर देन मी, तो मुझसे भी बेहतर हो गया, तो और आशीर्वाद दे के फिर परशुराम लौटे।
हम्म। हम्म।
तो ये ये बहुत अभी भी जो हम बात कर रहे हैं ना, बहुत ही ऊपरी सतह की बात, पर वो भी अभी लोगों तक पहुंचना और पता होना बचा है।